हेलो एस्पिरेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। तो आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप 12th के बाद Indian Navy Join कर सकते हैं, या आसान शब्दों में कहें तो हम इस वीडियो में डबल ए और एस एस आर का Full Selection Process जानने वाले हैं। तो आप कंप्लीट वॉच करिएगा, इसमें हम आपको सब कुछ बताएंगे, लाइक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो गया, एग्ज़ाम कैसे होता है, कितनी बार होता है, एग्ज़ाम पैटर्न, आपको सब कुछ बहुत ही डीप में बताने वाले हैं। तो आप वीडियो कंप्लीट वॉच करिएगा और पसंद आए तो आप लाइक भी कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपको बताना चाहूँ कि अगर आपको एयरफोर्स या Navy के लिए किसी प्लेटफॉर्म की तलाश है तो Unacademy बेस्ट प्लेटफॉर्म है। अगर बात करें बैचेस की तो एयरफोर्स एक्स वाई के लिए एक नया बैच सत्रह जुलाई से स्टार्ट हुआ है और ये बैच तीस नवंबर तक चलने वाला है, आप इसको देख सकते हो। और अगर बात करें एनडीए के बैच की तो एनडीए का एक रणभूमि बैच स्टार्ट हुआ है जो कि इक्कीस जुलाई को स्टार्ट हुआ है, और एक और बैच स्टार्ट हुआ है एनडीए का वीर एनडीए बैच जो कि चौबीस जुलाई को स्टार्ट हुआ है। तो आप इन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हो। सब्सक्रिप्शन लेना बहुत ही आसान है। सबसे पहले आपको गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा, उसके सामने उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर हमारा कोड aryan75 यूज़ करने पर आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आप यहाँ पर हमारा कोड यूज़ कर सकते हो और उसके बाद आप अपना सब्सक्रिप्शन कंप्लीट कर सकते हो। और इस वक्त ऑफर की बात करें तो इस वक्त ऑफर चल रहा है कि अगर आप ट्वेल्व मंथ का लेते हो तो आपको टू मंथ का फ्री मिलता है और ट्वेंटी फोर मंथ के आपको फोर मंथ का फ्री मिलता है। तो चलिए बात करते हैं अपने सिलेक्शन प्रोसेस की। तो Indian Navy की वैकेंसी साल में हमेशा दो बार आती है, लेकिन पिछले कुछ समय से कोविड की वजह से ये फॉलो नहीं हो पाया। आप सभी को पता है कि कोविड की वजह से लगभग सभी एग्जाम्स के जो पैटर्न थे वो बदलने पड़े हैं। तो Indian Navy की वैकेंसी साल में अब सिर्फ एक ही बार आ पाई थी दो हज़ार बीस में, और दो हज़ार इक्कीस में भी अभी तक सिर्फ एक ही वैकेंसी आ पाई है जो कि ऑफलाइन हुई थी। लेकिन अब आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, अब अगली वैकेंसीज ऑनलाइन आएंगी और आपका एग्ज़ाम भी ऑनलाइन होगा और सबको एग्ज़ाम देने का मौका मिलेगा। तो यहाँ से ये बात तो क्लियर है कि एग्ज़ाम्स अब ऑनलाइन होंगे, अब Navy का एग्ज़ाम ऑफलाइन नहीं होगा। Navy का एग्ज़ाम ऑफलाइन हुआ था कोविड की वजह से, जो कि शायद Navy ने क्लियर भी कर दिया था। तो अब बात करते हैं कि वैकेंसीज़ की। तो वैकेंसी साल में दो बार आती है और वैकेंसी अधिकतर दो हज़ार या पच्चीस सौ रहती है एस एस आर की, और डबल ए की पाँच सौ वैकेंसीज रहती है हर बार। ये नंबर थोड़ा सा ज़्यादा और कम भी हो सकता है। उसके बाद सबसे पहले आपको फॉर्म अप्लाई करना पड़ता है और फॉर्म अप्लाई के लिए अगर बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो अगर बात करें डबल ए की तो डबल ए के लिए आपको 12th में फिजिक्स में सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना ज़रूरी है और इसके साथ फिजिक्स के साथ और मैथ्स में भी आपको सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने ज़रूरी है। और इनके अलावा आपको केमिस्ट्री, बायोलॉजी या कंप्यूटर साइंस, इन तीन में से एक सब्जेक्ट में भी सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। यानी कि आपको फिजिक्स और मैथ्स में सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने नेसेसरी है और इनके अलावा केमिस्ट्री, बायोलॉजी और कंप्यूटर साइंस, इन तीनों में से एक सब्जेक्ट में आपके मार्क्स सिक्सटी परसेंट होने चाहिए। अगर बात करें हम एस एस आर की, तो इसमें आपके 12th में मैथ और फिजिक्स होना कंपलसरी है और इनके साथ आपको केमिस्ट्री, बायोलॉजी या कंप्यूटर साइंस, इन तीन में से एक में आपको पास होना ज़रूरी है। तो ये रहा इनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन, यानी कि आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशंस क्या हैं।
तो अब बात करते हैं कि आप इन्हें ज्वाइन कैसे कर सकते हो। तो सबसे पहले आप सभी को पता है कि कोई भी एग्ज़ाम आपको पहले फॉर्म फिल करना पड़ता है और Navy AA ssr और डबल ए दोनों का एग्ज़ाम कंबाइंड एग्ज़ाम ही होता है। अगर बात करें हम एसएसआर की तो इसकी कट ऑफ स्टेट वाइज रहती है और double A cut off all India level रहती है। और इनमें पहले एक सेक्शनल कट ऑफ बनती है, तो पहले आपको सेक्शनल कट ऑफ क्वालिफाई करना पड़ता है। पिछले कुछ सालों से अगर बात करें सेक्शनल कट ऑफ की तो चार या पाँच नंबर रहती है। पहले कट ऑफ नौ नंबर थी, लेकिन पिछले कुछ समय सिर्फ चार पाँच नंबर रहती है। बाकी टोटल कट ऑफ हमेशा बढ़ती घटती रहती है, तो उसका कुछ भी कहना मुश्किल है। तो सबसे पहले आपको फॉर्म फिल करना पड़ता है, उसके बाद आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम के लिए आपका एडमिट कार्ड आता है और उसके बाद आप ऑनलाइन एग्ज़ाम में शामिल होते हो। ऑनलाइन एग्ज़ाम में आपके चार सेक्शन होते हैं, इंग्लिश, साइंस, मैथ्स और जीके। चारों में आपको सेक्शनल कट ऑफ क्वालिफाई करना ज़रूरी होता है और अगर आप कट ऑफ क्वालिफाई कर लेते हो तो आपको फिर पीएफटी के लिए बुलाया जाता है। और पीएफटी अगर आप पास कर लेते हो तो उसके बाद अभी तक तो Indian Navy यानी कि 2020 से पहले तक Indian Navy मेडिकल भी करवाती थी, लेकिन 2020 जब से कोविड आया तब से Indian Navy मेडिकल नहीं करवाने लगा। Indian Navy डायरेक्ट मेडिकल अब I N S Chilka में करवाता है। तो अगली बार आई होप मेडिकल होगा और आई थिंक मेडिकल होना भी चाहिए। तो पीएफटी के बाद आपका मेडिकल भी होता है, लेकिन पिछले दो वैकेंसी से Indian Navy मेडिकल नहीं करवा रहा है। यहाँ पर मेडिकल डायरेक्ट I N S Chilka में ही होता है। तो अगर आप पीएफटी भी क्वालिफाई कर लेते हो तो आप मेरिट के लिए वेट करते हो, उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है और अगर आपका नाम उसमें भी रहता है तो आप फाइनल सेलेक्टेड हो जाते हो और उसके बाद कॉल अप लेटर आता है और आपको I N S Chilka में फाइनल मेडिकल के लिए बुलाया जाता है। और अगर आप वहाँ भी मेडिकल क्वालिफाई कर लेते हो तो आप फाइनली सिलेक्टेड हो जाते हो। तो ये रहा full selection process Indian Navy का। इसके बाद आपकी छः महीने की बेसिक ट्रेनिंग होती है जिसको आपको कंप्लीट करना पड़ता है। हम बात करें अगर एसएसआर की तो, तो ये रहा आपका Full Selection Process. इसके अलावा अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर हम करेंगे अगर आपका क्वेश्चंस रिलेवेंट होगा तो। बाकी एयरफोर्स का सिलेक्शन प्रोसेस आपको अगर जानना है तो आप कमेंट कर सकते हो। बाकी आई होप आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी तो ठीक है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।